कल जहां से हो गया था उसके आगे बताता हूं मैं ऑप्टिकल ISOMERISM. जो मॉलिक्यूल्स कायरल होते हैं, कायरल मतलब एक कार्बन पे फोर डिफरेंट ग्रुप लगे होते हैं, उसको हम बोलते हैं कायरल सेंटर, ठीक है। और जहां पे कायरल सेंटर होते हैं उस पे दो तीन चीजें काम करती थी, जैसे कि मान लीजिए जैसे कि इनेंशियोमर, ठीक है, इस तरीके से। तो दो तीन पॉइंटों को हम लोग देखेंगे यहाँ पे इनेंशियोमर वगैरह को। तो देखिए, जैसे मान लो फॉर एग्जांपल आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन आ गया, तो बताओ इन दोनों में क्या रिलेशन होगा, what are they, इन दोनों में क्या रिलेशन है, ये स्टीरियो आइसोमर्स हैं या कुछ और है। जैसे मान लो मैं आपसे पूछूं क्या ये स्टीरियो आइसोमर्स होंगे या क्या होंगे, तो आपका आंसर क्या होना चाहिए, ये <clears throat> स्ट्रक्चरल हैं या स्टीरियो हैं, बताओ कौन बच्चा बताएगा क्या होगा, इन दोनों में क्या रिलेशन है, जल्दी से बताओ। हाँ जी बताओ ये क्या है। तो देखिए अगर हम बात करें इसमें कि ये स्ट्रक्चरल होंगे, स्ट्रक्चरल वाले को बोलते थे कॉन्स्टिट्यूशनल, तो ध्यान रखना they are the stereo isomers, they are the stereo isomers, stereo isomers, because यहां पे हो क्या रहा है, इनकी स्टीरियो केमिस्ट्री चेंज हो रही है। ऑलवेज रिमेंबर स्टीरियो केमिस्ट्री में क्या होता है कि एटम का जो स्पेस में अरेंजमेंट है वो डिफरेंट होता है। यहाँ पर इनकी स्टीरियो चेंज हो रही है, स्टीरियो केमिस्ट्री, तो इनके क्या है फिजिकल प्रॉपर्टीज सेम होती है बट जो ऑप्टिकल प्रॉपर्टीज है वो डिफरेंट होती है। तो यहाँ पे क्या है, ये बैज है, इसको बैज रिप्रेजेंटेशन बोलते हैं, इसको डैश रिप्रेजेंटेशन बोलते हैं। तो यहाँ पे सेम कार्बन पर इन दोनों की क्या है स्टीरियो सेंटर डिफरेंट है, मतलब स्टीरियो केमिस्ट्री डिफरेंट है, that's why they are the stereo isomers. अगर हम बात करें इन दोनों में रिलेशन क्या है, तो इसको बोलते हैं हम इनेंशियोमर। इनेंशियोमर जानते हो आप लोग, इनेंशियोमर, ठीक है, यानी कि जब कॉन्फ़िगरेशन चेंज हो जाते हैं उस चीज को बोलते हैं हम इनेंशियोमर। जैसे फॉर एग्जांपल अब मैं आपसे इसमें पूछूं कि इन दोनों में बताइए क्या नया है, मतलब ये क्या है, कॉन्स्टिट्यूशनल आइसोमर्स हैं या स्ट्रक्चरल? कॉन्स्टिट्यूशनल तो स्ट्रक्चरल ही हुआ, स्टीरियो हैं ये या कॉन्स्टिट्यूशनल हैं? तो बताओ कौन बच्चा बताएगा ये क्या है, स्ट्रक्चरल आइसोमर्स हैं या कॉन्स्टिट्यूशनल हैं? Good morning everybody. <clears throat> तो देखिए इन दोनों में जो बेसिक डिफरेंस है वो क्या है? इन दोनों में बेसिक डिफरेंस ये है कि यहाँ पे सेम कार्बन पे हैं, कार्बन नंबर टू और कार्बन नंबर टू। यहाँ पे इन दोनों का जो जुड़ने का तरीका है वो अलग है, बट बाकी चीजें कार्बन के एक ही नंबर पे जुड़े हुए हैं, इसीलिए इनको हम स्टीरियो आइसोमर्स के नाम से जानते हैं। बट यहाँ पे क्या हो रही है, नंबरिंग डिफरेंस हो रही है। देखोगे आप लोग तो यहाँ पे वन टू पे जुड़ा हुआ है ये, और यहाँ पे देखोगे तो वन थ्री पे जुड़ा हुआ है। तो they are the constitutional isomers, they are the constitutional, constitutional बोलते हैं हम लोग स्ट्रक्चरल को, ध्यान रखना। <clears throat> They are the constitutional isomers और you can say फंक पोजीशन, सॉरी पोजीशन आइसोमर्स होंगे, क्योंकि एक ही फंक्शनल ग्रुप की जो पोजीशन है वो डिफरेंट होगी। क्योंकि आप लोग सारे बच्चे जानते हो कि जो पोजीशन आइसोमर्स होते हैं वो कॉन्स्टिट्यूशनल यानी कि स्ट्रक्चरल आइसोमर्स का ही पार्ट होते हैं, ठीक है। हाँ, तो आपने देखा कि स्टीरियो आइसोमर्स अलग होते हैं और कॉन्स्टिट्यूशनल यानी कि स्ट्रक्चरल आइसोमर्स अलग होते हैं। अब नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे इसी में ऑप्टिकल ISOMERISM में कुछ पॉइंटों को लेकर के आपको सिखाता हूं। जैसे देख लीजिए <clears throat> कि कोई ऑप्टिकल एक्टिव है या ऑप्टिकल ISOMERISM है। ऑप्टिकल ISOMERISM में क्या है, जैसे मान लीजिए कि एक में मिरर इमेज है, एक में मिरर इमेज है और एक मॉलिक्यूल में मिरर इमेज है ही नहीं है, not mirror image. <clears throat> एक मॉलिक्यूल में हमारे में मिरर इमेज है, एक में not mirror image, mirror image है ही नहीं। तो ध्यान रखिएगा जिसमें जो मिरर इमेज है वो नॉन सुपर इम्पोजिबल होने चाहिए, नॉन सुपर इम्पॉसिबल। जब non super imposable mirror image होगी तभी हम उसको इनेंशियोमर मानेंगे, तभी हम उसको इनेंशियोमर के नाम से जानते हैं।
लेकिन मान लीजिए अगर सुपर इम्पोजिबल है, मिरर इमेज सुपर इम्पोजिबल, या आप कह दो प्लेन ऑफ सिमेट्री, इसको यहाँ से हटा देता हूँ। जहाँ पर प्लेन ऑफ सिमेट्री होगी उसको हम मीजो बोलते हैं, ध्यान रखना। जहाँ पर प्लेन ऑफ सिमेट्री होगी उसको हम मीजो कंपाउंड के नाम से बोलते हैं, जानते हैं। यानी कि मिरर इमेज होनी चाहिए लेकिन नॉन सुपर इम्पोजिबल। अब एक आध बच्चा यहाँ पे नया है तो वो सोच रहा होगा पता नहीं non super imposable mirror image क्या होती है। देखिए ये हाथ को जब आप लोग मिरर में रख के देखोगे तो इस हाथ की तरह दिखाई देगा, इसको बोलते हैं सुपर इम्पोजिबल मिरर इमेज। जब मैं <clears throat> इस हाथ को यूँ रख लूंगा तो ये जो बोली जाएगी वो non super imposable mirror image बोली जाएगी। मान लीजिए हम किसी बॉडी को, ह्यूमन बॉडी को कुछ ऐसे कट करें तो ये वाला पार्ट नीचे वाले पार्ट का हाफ नहीं है, आइडेंटिकल नहीं है, तो ये वाली जो इमेज है वो non super imposable mirror image है। बट अगर किसी को ऐसे बाइसेक्ट किया जाए तो ये वाला पार्ट इसके आइडेंटिकल है, इसलिए इसको बोलते हैं सुपर इम्पोजिबल मिरर इमेज। <coughs> ठीक है, कहने का मतलब ये हुआ कि जिसमें non super imposable mirror image आए उसको हम बोलते हैं इनेंशियोमर, और जिसमें कोई इमेज ही ना बने उसको बोलते हैं हम लोग diastereomers. This is known as the diastereomers. और ऑलवेज रिमेंबर कि जहां पे सिस और ट्रांस होती हैं, सिस और ट्रांस फॉर्म जो होती हैं वो भी डायस्टीरियोमर्स ही बोली जाती हैं। Cis and trans form always diastereomers. ठीक है, ये इसका भी आपको ध्यान रखना है। अब कुछ एग्जाम्पल्स लेते हैं जिनके अकॉर्डिंग हम समझने की कोशिश करेंगे कि इनेंशियोमर क्या होते हैं, मीजो कंपाउंड क्या होते हैं एंड डायस्टीरियोमर्स क्या होते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल अब मैं आपसे पूछूँ कि बताओ इनमें क्या रिलेशन है, इन दोनों में क्या रिलेशन है, मतलब मीजो हैं, इनेंशियोमर हैं या डायस्टीरियोमर्स हैं। तो क्या कोई बच्चा टाइप कर सकता है कौन सी चीजें हैं ये? <clears throat> क्या कोई बच्चा टाइप करेगा ये कौन सी चीजें हैं? करो आप टाइप, मैं जरा फोन लाता हूं एक बार।
हाँ जी, ये क्या है, व्हाट आर दे? चलो अब देखो, अगर हम बात करें तो they are the meso compound, क्योंकि अगर यहां पे देखें तो इसकी ये प्लेन ऑफ सिमेट्री आ रही है, ये प्लेन ऑफ सिमेट्री आने की वजह से, इनको प्लेन ऑफ सिमेट्री आने की वजह से they are the meso compound. तो अगर कहीं पर भी ध्यान रखना प्लेन ऑफ सिमेट्री आती है, that's why they are known as the meso compound. और एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे फॉर एग्जाम्पल बताओ ये क्या चीज है, <clears throat> what are they? They are meso, enantiomer, diastereomers, क्या है? कौन बच्चा बताएगा? <clears throat> तो देखिए ये भी आपस में मीजो टार्टरिक एसिड है, you know that ये क्या है, प्लेन ऑफ सिमेट्री है, ये प्लेन ऑफ सिमेट्री आ जाएगी, तो प्लेन ऑफ सिमेट्री आने की वजह से they are the meso tartaric acid, ठीक है। इनमें जो रिलेशन है वो मीजो टार्टरिक एसिड है, ये एसिड, समझ रहे हो? तो क्यों? क्योंकि इनके बीच में क्या है, प्लेन ऑफ सिमेट्री। अगर कहीं से भी प्लेन ऑफ सिमेट्री आ जाती है तो वो कंपाउंड जो होंगे मीजो कंपाउंड के नाम से जाने जाते हैं।
अब क्वेश्चन है व्हाट आर दे, इनमें क्या रिलेशन है, इन दोनों में क्या रिलेशन है, कौन बच्चा बताएगा? <clears throat> इनमें दोनों में क्या रिलेशन है, जल्दी से बताओ, इन दोनों में क्या रिलेशन है, कौन बच्चा बताएगा इन दोनों में क्या रिलेशन है? <clears throat> तो देखो दे आर नॉट मीजो। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आप देख रहे हो टर्मिनल दोनों चेंज है। यहाँ पर जो दोनों टर्मिनल हैं इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री तो आ ही नहीं सकती। क्यों नहीं आ सकती? क्योंकि अगर मैं इसको ऐसे ऐसे बाइसेक्ट करता हूं तो ऊपर कोई चीज और है और नीचे कोई चीज और है। ऊपर वाले मॉलिक्यूल्स में देखेंगे तो दोनों चीजें एक जैसी हैं, ठीक है। उससे ऊपर वाले में देखेंगे तो दोनों चीजें एक जैसी हैं, यानी कि मीजो की अपनी एक कंडीशन है प्लेन ऑफ सिमेट्री आना। इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री आ ही नहीं रही है। क्यों नहीं आ रही है? मान लो मैं इसको ऐसे आधा आधा काटूं तो यहाँ पर एल्डिहाइड ग्रुप है, जबकि यहाँ पे क्या है, कार्बोक्सिलिक ग्रुप है। तो what are they? They are the enantiomer, they are the enantiomers, ठीक है। ये चीज आपको ध्यान रखना है। अब नेक्स्ट बात करें, जैसे मान लीजिए हमारे पास एक ये सिस ब्यूटीन है और एक ये ट्रांस ब्यूटीन है। मान लो मैं आपसे पूछूं कि इन दोनों में क्या रिलेशन है, तो कौन बच्चा बताएगा what is the relation between in two cis and trans molecules? <clears throat> तो दे आर दी डायस्टेरोमर्स। <clears throat> ऑलवेज रिमेंबर, जहां पे सिस और ट्रांस होते हैं वो डायस्टेरोमर्स होते हैं, डायस्टेरोमर्स, ठीक है। तो cis trans always diastereomers. Next देखिए, बताओ क्या रिलेशन है इन दोनों मॉलिक्यूल्स में, क्या रिलेशन है?
इन दोनों मॉलिक्यूल्स में क्या रिलेशन है, कौन बच्चा बताएगा, जल्दी से बताओ। <clears throat> इन दोनों में मॉलिक्यूल्स में क्या रिलेशन है? तो ऑलवेज रिमेंबर, सिस और ट्रांस जहां पे होते हैं वहां पे डायस्ट्यूमर्स होता है, और डायस्ट्यूमर्स कहीं पर भी दो कायरल सेंटर आ रहे होते हैं जिनमें एक कायरल सेंटर सेम होता है, दूसरा कायरल सेंटर डिफरेंट होता है, तो उसको हम लोग बोलते हैं डायस्ट्यूमर्स। अब अगर आपका वो सर यहाँ पे मीजो बन जाएगा, मीजो नहीं, इसके रेस्पेक्ट में इसको देख रहे हैं तो आप देखोगे तो ये दोनों सेंटर सेम है, ये दोनों सेंटर सेम है, बट ये सेंटर और ये सेंटर में डिफरेंट हो गया, तो दे आर दी डायस्ट्यूमर्स। ठीक है, ये चीज भी आपको ध्यान रखना है। डायस्ट्यूमर्स कहाँ पे बनते हैं कि एक कायरल सेंटर दोनों मॉलिक्यूल्स में सेम हो, दूसरा कायरल सेंटर चेंज हो जाए, उस पोजीशन को भी हम लोग डायस्ट्यूमर्स के नाम से जानते हैं। जैसे अभी कुछ देर बाद मैं आपको आर एस नॉमेनक्लेचर कराऊंगा, तो उसमें भी आपको ध्यान रखना है कि जैसे मान लो आर आर है, एक सेंटर are ही रहे, दूसरा एस हो गया, तो ये डायस्ट्यूमर्स बोले जाएंगे, ऑलवेज रिमेंबर। लेकिन पता लगा कि यहाँ आर आर है और यहाँ पे एस एस हो गया, तो इस कंडीशन को आप लोग एनेंशियोमर के नाम से जानते हो, enantiomers. और मीजो कंपाउंड की तो अलग ही एक कैटेगरी है जिसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री आए, उसको बोलते हैं हम लोग मीजो कंपाउंड्स। ठीक है, तो अब मैंने, अब मैंने सारी की सारी कंडीशन आप लोगों को समझा दी है। इनेंशियोमर तब होगा जब पूरा की पूरा ये यहाँ पे टू वर्ड्स आए, वो आ जाते तो मीजो ही हो जाता कंप्लीटली। और अगर मान लो प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं होता, उस कंडीशन में इनेंशियोमर बनते। जो स्टार्टिंग किया है मैंने इनेंशियोमर से ही किया है, जो आपने ध्यान नहीं दिया। मेरा काम है आपको और अच्छा कराना और अच्छा कराना, लेकिन अगर ध्यान नहीं दोगे तो ये आपकी चीजें होंगी। अब इसमें ये इनेंशियोमर मैंने बताया आपको, ये साफ नजर आ रहा है कि एक जो है कैसा है हमारे पास टू वर्ड्स, एक कैसा है हमारे पास अवे, तो इन दोनों में जो डिफरेंस है वो क्या है, इनेंशियोमर्स है। ठीक है, तो मान लो पूरा की पूरा कॉन्फ़िगरेशन चेंज हो जाए, आर है एस हो जाए, एस है आर हो जाए, इनेंशियोमर है। बट कहीं पर दो कायरल सेंटर आ रहे हों, एक कायरल सेंटर सेम हो, दूसरा बदल जाए, उसको हम बोलते हैं डायस्ट्यूमर्स। जैसे ये कंडीशन आप लोग देख पा रहे हो। ठीक है, <clears throat> और बता देता हूं इनेंशियोमर की कंडीशन। मान लो एस एस आ रहा है, उसका आर आर में बदल जाए, इसको भी हम इनेंशियोमर बोलते हैं। लेकिन मान लीजिए यहाँ पे एस एस आ रहा है, एक ही एस रहे, एक आर में बदल जाए, इस कंडीशन को हम डायस्ट्यूमर्स के नाम से जानते हैं। तो मतलब दो कायरल सेंटर प्रेजेंट होते हैं, एक कायरल सेंटर पे कॉन्फ़िगरेशन चेंज हो जाता है, that is called the diastereomers. ठीक है, चलिए अपनी बात हम लोग आगे समझते हैं क्वेश्चन को।
<clears throat> मॉलिक्यूल्स में, मॉलिक्यूल्स में अगर देखें, मैं आपसे पूछूं, किसी बच्चे से पूछूं कि इन दोनों में क्या रिलेशन है, कौन बच्चा बताएगा इन दोनों में क्या रिलेशन है? एक बार करके बताइए, बताओ क्या चीज है ये? <laughs> तो ये एनेंशियोमर नहीं है, these molecules are achiral, ये अकायरल है, कुछ भी नहीं है इसमें। क्यों अकायरल है? क्योंकि इनमें कायरल सेंटर नहीं है। कायरल सेंटर हम किसको देखते थे? ये जो कार्बन है वो फोर डिफरेंट ग्रुप से लगा होना चाहिए था, जबकि यहाँ पे देखो ये C H two, C H two लिखा हुआ है, ये एच है। <clears throat> दो ग्रुप तो डिफरेंट हैं, वन और टू, बट ये और ये ग्रुप सेम है, ये और ये ग्रुप सेम है। That's why these are not chiral molecules. अब जिसमें कायरल मॉलिक्यूल्स नहीं होते हैं उसमें हम एनेंशियोमर नहीं देखते हैं, इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो these are the achiral molecules. हाँ नहीं नहीं, वो गलती होती रहती है उसमें तो सोनाली ये सीख रहे हो आप लोग। मैं सारे बच्चों से बोलता हूँ, एक तो ईगो मत किया करो, दूसरी वाली बात है कि अगर गलत हो जाया करे तो उसको एक्सेप्ट किया करो, ज्यादा टेंशन लिया मत करो। सीखने की कंडीशन होती है, सारे लोग सीखते रहते हैं, तो गलती हो जाया करे, ज्यादा रिग्रेट होने की जरूरत नहीं है। बस आगे ये सोचो कि भैया आगे से गलती थोड़ी कम करेंगे बस, और ज्यादा टेंशन लेनी नहीं है। जितनी गलतियां करोगे उतना ज्यादा सीखोगे, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है, क्योंकि गलतियां ही नहीं करोगे और सोचते रहोगे क्या जवाब दूं क्या नहीं दूं, तो उसमें तो कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। तो इसलिए गलतियां करते रहो, सीखते रहो, मजे लेते रहो। अब <clears throat> क्वेश्चन अगला है, मान लीजिए मैं आपसे पूछूं कि इन दोनों में, इन दोनों में क्या रिलेशन है, इन दोनों मॉलिक्यूल्स में क्या रिलेशन है, बताइए। कौन बच्चा बताएगा इन दोनों मॉलिक्यूल्स में क्या रिलेशन है? <clears throat> बताओ। हाँ, अब आपका आंसर बिल्कुल सही आ रहा है, these are the diastereomers. कैसे पता लगा? ये जो फॉर्म बनी हुई है वो ट्रांस बनी हुई है, ध्यान रखना। ये जो फॉर्म बनी हुई है वो सिस बनी हुई है, और जहां पर सिस और ट्रांस फॉर्म बनी होती हैं उसी चीज को हम बोलते हैं diastereomers, that is called the diastereomers. ठीक है, ऑलवेज रिमेंबर। अब जैसे मान लो मैं आपसे पूछूं इन दोनों मॉलिक्यूल्स में क्या रिलेशन है, तो बताइए इन दोनों मॉलिक्यूल्स में क्या रिलेशन है, इन दोनों मॉलिक्यूल्स में क्या रिलेशन है, कौन बच्चा बताएगा? <clears throat> बताओ इन दोनों मॉलिक्यूल्स में क्या रिलेशन होता है। तो इन दोनों मॉलिक्यूल्स में कौन बच्चा बता रहा है, जल्दी से बताओ। They are the enantiomer. कैसे पता लगा? अब कोई बच्चा यूँ मत काट देना मीजो कि सब कोई मीजो बना दो। तो अब इसमें क्या होगा, यहाँ पे देखो कि ये जो सेंटर है यहाँ पे टू वर्ड्स है, यहाँ पे अवे है, यहाँ पे अवे है, यहाँ पे टू वर्ड्स है, यानी कि इनका कॉन्फ़िगरेशन चेंज हो रहा होगा, इसी की वजह से ये इनएंशियोमर्स है। ऑलवेज रिमेंबर, ठीक है, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। अब जैसे एक चीज और मैं पूछूँ आपसे, फॉर एग्जाम्पल अब मैं इसमें आपसे डिफरेंस वो पूछूँ रिलेशन, तो बताओ कौन बच्चा बताएगा इनमें क्या रिलेशन है, कौन बच्चा बताएगा इनमें रिलेशन क्या है? स्टीरियो आइसोमर्स हैं, स्ट्रक्चरल आइसोमर्स हैं, या इनेंशियोमर हैं, मीजो हैं, क्या है बताओ, कौन बच्चा बताएगा? <laughs> हाँ बिल्कुल सही जवाब, these are the structural isomerism, क्योंकि यहाँ पे पोजीशन वन टू है, यहाँ पर वन थ्री पोजीशन है, इसलिए ये स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म है, ऑलवेज रिमेंबर, ठीक है। स्ट्रक्चरल आइसोमर्स है तो इनकी पोजीशन जब चेंज हो जाती है तो हम लोग बोलते हैं उसको positional, position isomers, they are the position isomers. Next देखो, अगला मान लो मैं आपसे क्वेश्चन पूछूँ कि इनमें क्या रिलेशन है दोनों में, बताओ इन दोनों में क्या रिलेशन है? कौन बच्चा बताएगा इन दोनों में क्या रिलेशन है? जल्दी से बताओ, फटाफट से बताओ। केवल दो ही बच्चे हैं, सही है भैया। तो they are the meso compound, ये अपने आप में मीजो कंपाउंड होंगे, ठीक है। ये चीज हमें ध्यान रखनी है। अब मैं एक चीज और बताता हूं आप लोगों को कि जो डाइस्टियोमर्स होते हैं, जो हमारे पास डाइस्टियोमर्स होते हैं, उनका कॉन्फ़िगरेशनली हम कैसे चेक करते हैं, उनकी दो फॉर्म बनती हैं, ध्यान रखना। इस डाइस्टियोमर्स की दो फॉर्म बनती हैं, एक को बोलते हैं THEREO, एक को बोलते हैं ERYTHRO, ठीक है। एक को बोलते हैं हम लोग THEREO और एक को बोलते हैं ERYTHRO. जैसे फॉर एग्जांपल THEREO फॉर्म क्या होती है कि जैसे मान लीजिए हमारे पास हमारे पास अगर मान लीजिए कोई दो same functional group opposite side चले जाते हैं, ये टर्मिनल दोनों डिफरेंट होने चाहिए, ध्यान रखना। और इसमें दोनों फंक्शनल ग्रुप अगर डिफरेंट साइड चले जाते हैं तो उस फॉर्म को बोलते हैं हम लोग THEREO फॉर्म। अगर मान लीजिए दोनों OH राइट हैंड साइड रहते हैं, एक ही साइड रहते हैं, तो उस केस को बोलते हैं हम ERYTHRO फॉर्म, ध्यान रखना। तो इसमें डाइस्टियोमर्स के ही दो फॉर्म होती हैं जिसको बोलते हैं ERYTHRO and THEREO. THEREO means होता है कि दोनों फॉर्म अपोजिट साइड होते हैं, दोनों फंक्शनल ग्रुप, और यहाँ पे ERYTHRO मींस जो दोनों सेम ग्रुप हैं वो सेम साइड होते हैं, ठीक है। अब जैसे मान लो फॉर एग्जांपल मैं आपसे पूछूं कि ये THEREO फॉर्म कौन सी है, तो ध्यान रखना जब OH लेफ्ट हैंड साइड होता है तो उसको एल THEREO बोलते हैं। This is known as the L THEREO form. इस हाईएस्ट कार्बन वाले को लेते हैं ना, यहां से हम लोग चल रहे हैं, ये मोस्ट ऑक्सीडाइजिंग ग्रुप है, यहां से इस कार्बन से देख रहे हैं कि हाईएस्ट कार्बन पे अगर जो OH है वो लेफ्ट हैंड साइड है तो उसको हम बोलते हैं एल THEREO. अगर मान लो ये हमें पता है THEREO तो है, ये ERYTHRO है क्योंकि दोनों सेम ग्रुप सेम साइड है, बट इस कार्बन से चेक करेंगे हाईएस्ट पे ये किधर की तरफ है, OH उधर की तरफ है, तो इसको हम बोलते हैं डी ERYTHRO.
D erythro. एक होता है हमारे पास अगर OH लेफ्ट हैंड साइड है तो L, अगर OH राइट हैंड साइड है तो D। कब का केस है ये? इस वाले कॉन्फ़िगरेशन पे हम लोग ले रहे हैं, ठीक है। इसको बोलते हैं फिशर, फिशर कॉन्फ़िगरेशन। जो इसमें फिशर में क्या होता है, ये जो लाइन देख रहे हो इसको वर्टिकल लाइन बोलते हैं, ये जो लाइन देख रहे हो आप लोग ये हॉरिजॉन्टल लाइन बोली जाती है। तो फिशर कॉन्फ़िगरेशन पे बनती हैं हमारे पास ERYTHRO एंड THEREO. इसमें भी डी और एल का ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं। अब हम बात कर लेते हैं आर एस नॉमेनक्लेचर की। <clears throat> मीजो तब भी बनेगा जब एक में सिर्फ अवे हो। नहीं नहीं, मीजो तब नहीं बनेगा, मीजो तब बनेगा जब दो आ रहे हों। मीजो देख रहे हो आप लोग, मीजो ये दोनों कंडीशन यहां सेम है, ये दोनों कंडीशन यहां सेम है। अगर मान लो यहां पे ये ऐसे होता और यहां पे डैश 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 होता तो भी मीजो नहीं बनता, ठीक है, वहां पे मीजो नहीं बनता। अब जैसे मान लो ये डैश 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 है, यहां पे सॉलिड होता, वहां भी मीजो नहीं बनता। मीजो के लिए कंडीशन है कि प्लेन ऑफ सिमेट्री दिखनी चाहिए। प्लेन ऑफ सिमेट्री कैसे, जैसे देखो दोनों आई कैसे है यहाँ पे सॉलिड, ठीक है ना, तो ये क्या कट जाएगा। ये कैसे हैं डॉट, तो ये कट जाएगा। मीजो के लिए कंडीशन एक ही है कि मान लो आप यहाँ पे जो ले रहे हो वही चीज ऊपर की तरफ लिखी होनी चाहिए, वो कंडीशन होती है मीजो की। अदरवाइज दो कंडीशन और चली जाती हैं, एक को बोलते हैं डाइस्ट्यूमर्स और एक को बोलते हैं हम लोग इनेंशियोमर। तो इनेंशियोमर के लिए कंडीशन मैंने अभी बताई थी, डाइस्ट्यूमर्स के लिए मैंने कंडीशन बता दी है। डाइस्ट्यूमर्स के लिए दो कंडीशन है, ध्यान रखना। कंडीशन नंबर वन कि जहां पर सिस और ट्रांस बने उसको हम लोग डाइस्ट्यूमर्स बोलते हैं, condition number one. Condition number two क्या होगा कि दो कायरल सेंटर हमेशा आएंगे, एक कायरल सेंटर सेम होगा और एक कायरल सेंटर डिफरेंट होगा। वो जो है वो डाइस्ट्यूमर्स की कंडीशन होती है दोनों की दोनों। नेक्स्ट, अगर हम इनेंशियोमर की बात करें तो इनेंशियोमर में ध्यान रखना प्लेन ऑफ सिमेट्री जो कभी नहीं आएगी, और मॉलिक्यूल्स कैसा होगा, बेसिकली मॉलिक्यूल्स में सेम टर्मिनल नहीं होंगे। अब जैसे मान लो इसी में ये क्या है, इनकी कोई मिरर इमेज नहीं है, मिरर इमेज होनी चाहिए इनेंशियोमर में। यानी कि आप देखो ये दोनों OH इधर हैं और इन्हीं में रिलेशन पूछ रहा हूं, अगर आप इसको मिरर में रख करके देखोगे इस वाले को, ठीक है, तो ये मिरर में आपको शीशे में कैसा दिखाई देगा, ये जो OH है वो इधर दिखाई देगा और ये जो OH है वो उधर दिखाई देगा। उस कंडीशन में आप इनेंशियोमर बोलेंगे इसे।
बट यहाँ पे क्या हो रहा है भाई, आप इसको अगर शीशे में रख के देखोगे तो इसका इससे कोई रिलेशन नहीं है, कोई मिरर इमेज नहीं आ रही है। जब मिरर इमेज नहीं आती है उसको बोलते हैं हम डायस्टियोमर्स। अब जैसे मान लो इसको शीशे में रख के देखोगे तो ये जो दोनों OH इधर आ रहे हैं वो दोनों OH उधर आएंगे, तो उस कंडीशन को हम बोलते हैं इनेंशियोमर। बट यहाँ पे क्या है, कोई मिरर इमेज ही नहीं है, तो इस कंडीशन को बोलेंगे डायस्टियोमर्स। तो डायस्टियोमर्स के पास हमारे पास दो केसेस हैं, एक को हम बोलते हैं ERYTHRO, एक को बोलते हैं THEREO. ERYTHRO का मतलब होता है जब दो same functional group same side होते हैं, that is called the erythro group. अगर दो डिफरेंट साइड होते हैं, सेम मतलब दो डिफरेंट साइड होते हैं, तो उसको बोलते हैं हम लोग THEREO फॉर्म। क्लियर है यहां तक? ये वाली बात है। मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं आपको ढंग से समझाने की, लेकिन यहां पे दो ही बच्चे हैं, समझ रहे हो, कोई नहीं, वो तो अपना अपना रहता है, कुछ बच्चे अपने हिसाब से कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। <clears throat> अब मैं चलता हूं आर एस नॉमेनक्लेचर की तरफ। चलो एक चीज और बता देता हूं, एक चीज इसी में पूछ लेता हूं क्योंकि आज दो चार बच्चे नहीं हैं, बस दो चार ही हैं, तो आज फिर मैं यहीं तक छोड़ दूंगा। आर एस नॉमेनक्लेचर आपको कल करा दूंगा, ठीक है ना, क्योंकि हो सकता है आज कुछ बच्चे बिजी हों, कल फ्री हो जाएं। अब इनमें आपको क्या करना है, बेसिकली रिलेशन बताना है, ताकि एक चीज सीख रहे हो उसे तो क्लियर कर लो। अब देखो ये चार फॉर्म है मेरे पास, आपको इसमें रिलेशन बताना है, क्या कौन किससे क्या रिलेशन है। वन टू थ्री फोर। मेरा क्वेश्चन ये है वन एंड टू आपस में क्या है, कौन बच्चा बताएगा? वन एंड टू आपस में क्या है? सिलेबस वैसे हो गया है सारा, सारे बच्चों की जीओसी हो रखी है। ये तो मेरा मन है कि मैं आपको पढ़ा रहा हूं थोड़ा सा एक्स्ट्रा कर करके, और उसमें भी बच्चे ज़्यादा आएंगे तो डेफिनेटली अगर आज बच्चे आते तो मैं आर एस नोमेनक्लेचर भी ख़त्म कर देता, लेकिन कोई नहीं, हो सकता है आज कुछ पढ़ रहे हों, कल देखेंगे उसको ट्राई करके। तो वन एंड टू में क्या रिलेशन है, कौन बच्चा बताएगा?
इसी मॉलिक्यूल से सारी चीजें आपकी क्लियर हो जाएंगी। बताओ वन टू में क्या रिलेशन है, जल्दी से बताओ भाई। मनु आप तो कॉपी पे ना लिखा करो चीजों को, आप तो हिट एंड ट्रायल वाला मेथड देते हो, ये चलता नहीं है, ध्यान रखना। अब अगर हम बात करें, ये यहाँ पे है, इसका अगर मिरर में देखेंगे तो इधर ही दिखेगा, अगर ये यहाँ पे है, इसका अगर हम देखेंगे तो यहाँ दिखेगा। तो ये क्या है बेसिकली, इनेंशियोमर, मिरर इमेज बन रही है, ठीक है, ऊपर वाले में अलग था। अब चलो थ्री एंड फोर आपस में क्या है बताओ जल्दी से। थ्री एंड फोर आपस में क्या है, कौन बच्चा बताएगा? थ्री एंड फोर आपस में क्या है? चलो जल्दी बताओ फटाफट, ताकि मुझे लगे कि हाँ समझ में आया या नहीं आया। और कॉपी पे लिखा करो सारी कंडीशन जो मैंने बताई हैं, तभी हो पाएंगी चीजें, नहीं तो नहीं हो पाएंगी। थ्री एंड फोर आपस में क्या है बताओ, कौन बच्चा बताएगा? अरे भैया जवाब देना है, टेंशन नहीं लेनी है, सीख करके जवाब देना है। तो थ्री एंड फोर आपस में, थ्री एंड फोर आपस में इनेंशियोमर है, ये दोनों इधर हैं। अगर मैं इसको मिरर में देखूंगा, अगर मैं इसको मिरर में देखूंगा तो मुझे इधर की साइड में दिखाई देंगे। तो ये क्या है, इनेंशियोमर, इनेंशियोमर्स, ठीक है। अब जैसे मान लो मैं आपसे पूछूं वन एंड वन एंड थ्री का क्या रिलेशन है, वन एंड थ्री का आपस में क्या रिलेशन है, इनको मिरर में देखो रख रख करके। वन एंड थ्री का आपस में क्या है, वन एंड थ्री का आपस में क्या रिलेशन है, <coughs> कौन बच्चा बताएगा? वन एंड थ्री का आपस में क्या रिलेशन है? हाँ अब बिल्कुल सही है, one and three are diastereomers. जब तक आप किसी चीज को सीखोगे नहीं ना, मैं आगे आगे कराता रहूंगा, उसका कोई फायदा भी नहीं मिलने वाला, क्योंकि अगर वैसे देखें तो वो तो चैप्टरों में हो रखा है आपका। तो वन और इसको अगर मिरर इमेज करोगे तो कोई मिरर इमेज नहीं है भाई। इसकी मिरर इमेज क्या है, ये दिख रही सामने आपको। इसकी मिरर इमेज क्या है, ये दिख रही है आपको सामने। तो वन और थ्री में कोई मिरर इमेज थोड़ी ना है, तो क्या है ये आपस में, डायस्टेरोमर्स।
टू एंड फोर आपस में क्या है, चलो बताओ। मेरा काम है आपको अच्छा समझाना, आपका काम है टेंशन फ्री होकर के समझना, उसका आंसर देना और चीजों को बार बार प्रैक्टिस में लेना, ये आपका काम होना चाहिए। <clears throat> हाँ, अब इस पे बताओ, इस पे अब पता नहीं वो ऊपर वाले के लिए टाइप किया था आपने, नीचे वाले के लिए किया था। हाँ, अब सही है आपका आंसर, क्योंकि अब आप सीखने लगे हो। पहले क्या है, बिना देखे बोले ही जा रहे हो, बोले ही जा रहे हो, वो गड़बड़ हो जाएगा। ऐसे नहीं बोलना है इसको, है? तो इसमें जो है देख करके बोलना है, ठीक है। कॉन्सेप्ट को लगाना है, अगर आपके कॉन्सेप्ट स्ट्रांग होंगे तो बहुत अच्छा आप कर पाओगे, ठीक है। तो आज की क्लास हमारी यहीं फिनिश होती है।